नमस्कार, वेलकुटो माई चैनल, सिंपल रेसिपी, दोस्तों, आज हम काकरूल की एक पढ़ी हासी डिश बना रहे हैं, जिसे आप राइस और चापाती के साथ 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 डिस में भी ले सकते हैं, या पर इसको चाई के साथ स्नैक्स में भी ले सकते हैं, बहुत ही सिंपल है तो चैनल को करें, तो हम काकरूल को या से पानी में फोड़ी चीर भीगों के रख लेंगे, तो दीखिए में इसको sublet से लाके, इसको पानी में भीगों के रख लेंगे। है इस में बहुत किचण बगरा होते हैं तो मैंने इसको अच्छे से भीगो के रख लिया था पिर इसको इसे ब्रश में ऐसे से कर के साफ लेना है चारो तरप से ताकि कोई किचण बगरा ना रहे जाए दोस्तों साफ करने के बाद इस तरह से इसको निकाल लेना है इसके जो डंठल है और इसको हाफ में हाफ में या फिर लेंग्ध वाइज या फिर ब्रेट वाइज आप इसको कट के लाना है बहुत ही टेंडर है यह करते हैं अब देखिए इसको मैंने इस तरह से काट लिया है आप चाहे तो इस तरह से गोल वाइज भी काट सकते हैं अब हम क्या करेंगे इसमें थूर अशा सौल्ट आड करेंगे बॉल में डालेंगे अब इसमें डालागे सब्सक्राइब पानी डालाएग इसमें बस इसी तरह से इसको प्रिशर कूग करने के एक बड़ी शिटी आने के आने दक आँच बिल्कुली तेज कर लेंगे इसमें पाने अगर डालेंगे तो फिर आप छलने में छानना भी पड़ेगा तो इस तरह से मैं कर लेती हूं तो इसको छानने के भी जो रोट नहीं है लेकिन आप थोड़ा सा ध्यान रखें कि इसको ज्यादा पकाना नहीं है अगर सौगी हो जाएंगे तो फिर खराप लगेंगे देखें मैंने इसको बिल्कुली तेज आंच कर लिया है ताक एकदम से जल्दी से एक सिटी आ जाएंगे देखें एक सिटी तक मैंने पका लिया था इसको हाप कोक्ट है हमें यही चाहिए थी अब हम क्या करें कि स्पून के मदल से थोड़ा ठंडा होने के बाद इसके जो सीड है इसको निकाल लेंगे अब यह थोड़ा गरम है तो इस तरह से इसको निकाल देना है थोड़ा होने के बाद कि इससे थोड़े से मोटे हैं तोस तरह से मैश करेंगे जो भी हड़ाणा हाथ में जैसे की इसे निकाल लेंगे मौने शीटाना में निकाल लियुआ है प्नाब अधा का班 में डालए रावागी है, जाधा लिए धायए अधाने तो दिखें मिक्सी जार से निकाल लिया है एकदम दर्दरी है यह फाइन करने से उसको खाने में अच्छा नहीं लगता है तब हम इसको थोड़ा सा और कुछ मसाले अड़ करेंगे इसमें फर्स्ट आड़ करेंगे थोड़ी सी हरी मिल्च तो थोड़ा सी चॉप टानियन ये कर और कर ल में अके रख आई color चॉपट नज़ड़े है ए साहते चाय तो थोड़ा सा टामाडर भी डाल इलिशट़ कोआर निवा प्रचूरिया लेमन दालें तुम्हें पर लेमन डालें जीरा पाउडर नॉर्मल जीरा पाउडर है मसालों का कॉंटिटी बहुत ही कम रखेंगे ताकि हमको काकरोल की जो टेस्ट है वच्छे से आसके थोड़े से गरम मसाला थोड़े से ब्लाक पेपर पाउडर अब हम इसमें डालेंगे थोड़े से चुटकी भर एकदम हल्दी दालेंगे लास्ट सॉल्ट अब तक इसको मिक्स कर रहे हूं तक तक हमें गया सब्सक्राइब कर दिया है कर दिया थोड़ा सब तेल करने के लिए था था यह ज़िए अब इसमें पानी चोलना शुरू कर देगा जब जैसे हम इसको नमक डाल देना तो मैदा डालेंगे इसमें अभी तो फटा फटा मिक्स करना है और इसके बाद मेदा डालने और मैदा डालके हम रख लेंगे थोड़ी दर तो यह पानी चोड़ना शुरू हो जाएगा तो वो ठीक नहीं बन पाएगी फिर तो पानी अभी इससे वी चोड़ना सुरू कर दिया है तो गेला हो गया है थोड़ा सब डालेंगे अब इसको अच्छी तरह से मिक्स कनना है फटा फट तो देखिए बाकी के जितने भी मैदे थे मुझे सारा डालना पड़ा मतलब एक बड़ा चमच मैदा मुझे इसमें लगें नहीं तो पानी चुनना फटा फट सुरू हो रहा था तो अब देखिए बढ़िया गाड़ी हो अब इसको एक एकर के भर लेंगे ड KIRKER सारे मैंने बढ़िया थे सुंदर लग रहा है अब हम इसको अबिसको डिप फ्राइब कर सकते का या फिर शेलो फ्राइब आ बीचक हूँआ था तो मीने इसमें इसको डिप नायकर दिए कर देम करम हो गया था जो मैं डाली दाली त नो बोला तरो फ्राइट गरम हो गया है तम इसको फर्ष्ट ओटा कर दो अभी इनको पखने ल्याए जोटा कर लिया है उस्टाइम है जा एक दूटा कर लिया है जैसे के मैंने कहा था इसको अब इसको सैलोफ्राइब भीदा सकते हैं जो काकरो का जो ग्रेनिसने से थोड़ा बो दिख जाती है तो मेरा बिल्कुल ही तल लिया है मैंने तो यह निकाल लेना है अभी इसको अब इसी तरह से बाकी के भी फ्राइ कल देते हैं जैसे कहात हमने उल्टी साइट पहले बाकी के भी मैंने बड़ी असी गुल्डेन ब्राउन तक प्राइ कर लिया है अब निकाल देते हैं दोस्तों इसको सब करने के लिए देखिए मैं इसको अच्छी से अरेंज कर लिया है उपर थोड़ा सा टमाटर और अनियन और हरे मिच्ची सजा लिया है इसके उपर देखिए जाट मसाला दाल सकते हैं और थोड़ा सा जीरा पाउडर जीरा पाउडर इसके बदले डिरेक्टली आप जैसे मैंने कहा था चाट मसाला भी डाल सकते हैं और इसके साथ आप डाल सकते हैं देखिए जो मिठी चटनी है वह भी दाल सकते हैं धनिया पुदीने की च इस तरह से देखिए किते सुन्दर लग रहा है दोस्तो यह रेड़ी है हमार काकरोल की स्नेक्स आई होप आप यह पसंद आएगे दोस्तो पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक से और सब्सक्राइब शूर कर ले थैंक यू